Drama के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन सुकिया को देखते हैं। उसके पैदा होते ही उसके पेरेंट्स की मौत हो गई थी और उनकी फैमिली बैंकरप्ट भी हो गई, इसीलिए उसे सभी इविल समझते थे और उसे माउंटेन पर रहने के लिए भेज दिया था। अभी अभी वो वापस आई अपनी दीदी और जीजा के घर, लेकिन उसका जीजा उसे इविल बोलकर घर से बाहर निकलने के लिए कहता है और कहता है कि ये तो यहाँ पर फ्री फंड का रह रही है। दीदी उसे रोकती है कि मैं अपनी बहन के खर्चे के पैसे दे दूँगी, लेकिन जीजा तो उसकी दीदी को मारने लगता है। सुकिया समझ आती है कि ये बंदा बहुत ही लालची है, इसीलिए वो उस पर पैसे फेंकती है और कहती है कि आगे से मेरी सिस्टर को बुली मत करना। ये बोलकर वो चली जाती है। जब वो जा रही होती है तो उसे रास्ते में याद आता है कि उसके मास्टर ने बताया था कि उसकी Destiny सन फैमिली के यंग मास्टर से कनेक्टेड है, यानी कि मिस्टर सेंजुई से। मास्टर कहते हैं कि सिर्फ वही तुम्हारी लाइफ को बचा सकता है, वरना तुम ज़्यादा दिन नहीं जी पाओगी, तुम्हें उससे किसी भी हाल में शादी करना होगा। वो सोचते हुए जा रही होती है कि उसे मिस्टर सेंजुई मिलेगा कहाँ। तभी रास्ते में देखती है कि एक ग्रैंडमा की तबीयत बहुत ही बिगड़ रही है, तो वो जल्दी से उनके पास पहुंचकर उनका इलाज करने लगती है और कहती है कि आप डरिए मत, आप जल्दी ठीक हो जाएंगी। तो ग्रैंडमा अपना ब्रेसलेट उतार कर उसे पहना देती है। इतने में वहाँ पर एम्बुलेंस आ जाती है और ग्रैंडमा को ले जाती है। इधर मिस्टर सैन को पता चलता है कि उसकी ग्रैंडमा हॉस्पिटल से भाग गई है। वो कहता है कि अगर मेरी ग्रैंडमा को एक खरोच भी आई ना तो तुम लोग बचोगे नहीं, जल्दी से ढूंढो उन्हें। तभी उनकी गाड़ी के सामने सुकिया आ जाती है। असिस्टेंट कहती है कि ये तो हट ही नहीं रही है, लगता है कि आपकी अटेंशन पाना चाहती है। तभी सैन की नज़र जाती है कि उस लड़की के हाथ में उसकी ग्रैंडमा का ब्रेसलेट है। सुकिया असिस्टेंट को डांटने लगती है कि तुम्हें दिखाई नहीं देता, कैसे गाड़ी चला रही थी। असिस्टेंट कहने लगती है कि मुझे सब पता है कि तुम ये सब बॉस की अटेंशन पाने के लिए कर रही हो, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि बॉस को तुम्हारे टाइप की लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं है। असिस्टेंट उसे पैसे देने के लिए कहती है तो वो कहती है कि अगर मेरी जान चली जाती तो तुम्हारे पैसे मुझे ठीक थोड़ी ना कर देते। तभी सैन गाड़ी से बाहर निकलता है और उसका हाथ पकड़ लेता है और ब्रेसलेट निकाल कर कहता है कि तुमने कहाँ से चुराया ये और मेरी ग्रैंडमा कहाँ पे है। सुकिया कहती है कि मैं ऐसे घटिया काम नहीं करती, मेरी चीज़ वापस करो, ये मुझे उस ग्रैंडमा ने दिया था। लेकिन सैन उस पर गुस्सा करने लगता है और कहता है कि तुम ग्रैंडमा के सहारे मेरे क्लोज होना चाहती हो, अगर जिंदा रहना चाहती हो तो सच बताओ। लेकिन वो उसे काट लेती है और कहती है कि तुम कोई से माफिया हो क्या। सैन कहता है कि बिल्कुल सही पकड़ा तुमने, और चाकू से उसे डराने लगता है। सुकिया भी उसे सबक सिखाने के लिए अपनी निडल्स निकाल लेती है, लेकिन तभी उसे पता चल जाता है कि यही सैन फैमिली का यंग मास्टर है। तो सोचने लगती है कि अगर मैं इससे शादी कर लूँ तो मैं जिंदा बच जाऊँगी, फिर शादी के बाद इससे निपट लूँगी। जब सैन जाने लगता है तो उसका हाथ पकड़ कर कहती है कि तुम मिस्टर सैनजू ही हो ना, आखिर मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। सैन कहता है क्या ढूंढ लिया? वो कहती है कि हाँ, तुम ज़्यादा टाइम ज़िंदा नहीं बचोगे, इसलिए तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी। जो सुनकर सैन कहता है कि कितनी लड़कियां देखी लेकिन तुम सबसे अलग लग रही हो, लेकिन अफसोस इस बात का है कि तुम्हारा भी वही हाल होगा जो बाकियों का हुआ है, तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके जंगल में फिंकवा दूंगा। सुकिया कहने लगती है कि प्लीज़ मजाक मत करो, अभी मैंने ना तुम्हारी ग्रैंडमा को बचाया था, तो क्या तुम मेरा ऐसे thank you करोगे?
अगर तुम्हें अपनी ग्रैंड माँ को बचाना है तो मैं ही उनका इलाज कर सकती हूँ। लेकिन सैन को लगता है कि वो झूठ बोल रही है उसके क्लोज आने के लिए और अपने बॉडीगार्ड से उसे पकड़वा देता है और उससे उसका सामान भी छीन लेता है। जब वो मांगने लगती है तो उसे चाकू से डराने लगता है और कहता है कि तुमसे तो मैं बाद में निपटूंगा और वहाँ से चला जाता है। और सुकिया बेचारी चिल्लाती रह जाती है कि मेरा सामान मत लेके जाओ, मैं खाऊंगी क्या। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडमा डॉक्टर से फाइट कर रही होती है कि मुझे अपने सेवियर को जाकर ढूंढना है। तभी वहाँ पर सैन आ जाता है और कहता है कि ग्रैंडमा आप हमेशा भागती क्यों रहती हो। ग्रैंडमा कहती है कि जब तक मैं तुम्हारी शादी और तुम्हारे बच्चे नहीं देख लेती मैं चैन से नहीं रह पाऊंगी। लेकिन सैन तो शादी से साफ मना कर देता है। तो ग्रैंडमा नौटंकी करने लगती है कि अब तो मुझे मर ही जाना चाहिए और विंडो की तरफ कूदने जाने लगती है। तो सैन कहता है कि ठीक है, मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं ब्लाइंड डेट पर चला जाऊँगा। ग्रैंडमा कहती है कि तुझे ब्लाइंड डेट पर जाने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तेरे लिए ऑलरेडी लड़की ढूंढ ली है जिसने मेरी जान बचाई थी। सैन कहता है कि जान बचाई तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि शादी कर लूँगा। ग्रैंडमा गुस्सा होकर विंडो से कूदने जाती है। सैन कहता है कि ग्रैंडमा आप कितनी बार ये ड्रामा कर चुकी हो। ग्रैंडमा कहने लगती है कि ठीक है, मैं तुझे फोर्स नहीं करूँगी, लेकिन मुझे बहुत ही बुरा लगता है जब मैं देखती हूँ कि बाकी ग्रैंडमा अपने ग्रैंड चाइल्ड को खिलाती हैं और मेरे पास तो मेरी बहू तक नहीं है, पोता पोती तो दूर की बात। सैन कहता है कि इतना ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपकी जान बचाने वाली को ढूंढेंगे कैसे। ग्रैंडमा गुस्सा होकर कहती है कि बहुत ईजी है, मैंने उसे अपना ब्रेसलेट देकर रखा है जो कि हर किसी के पास नहीं होता। सैन को याद आता है कि वो ब्रेसलेट तो उस लड़की के पास था और पूछने लगता है कि वो कैसे दिखती है। ग्रैंडमा कहती है कि बहुत सुंदर है, उसके फेस पर मॉल भी है। सैन सोचने लगता है यानी कि पक्का वही लड़की है। सैन कहता है ठीक है ग्रैंडमा, आप रेस्ट करो, मैं उसे ढूंढ कर लाता हूँ। ग्रैंडमा कहती है कि जल्दी ढूंढना, कोई उसे किडनैप ना कर ले, अकेले ही घूम रही थी। सैन कहता है हाँ ग्रैंडमा, और बाहर आकर सोचता है कि मेरे अलावा कौन उसे किडनैप करेगा और सोचता है कि पहले उसने ग्रैंडमा की जान बचाई फिर मुझसे मिलना है, ये कोई कोइंसिडेंट तो नहीं हो सकता, ज़रूर वो किसी मकसद से आई है। जिसके बाद वो सेक्रेटरी से पूछता है कि तुमने पता लगाया कि वो लड़की कौन है। सेक्रेटरी कहता है कि पता नहीं, लेकिन उसके बैग में बहुत ही अजीब सा सामान है, शायद ये इविल स्पिरिट को पकाने की चीज़ें हैं। तभी मैनेजर आकर बताता है कि बॉस बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई, आपका वाइल्ड डॉग खुल गया है और वहीं पर वो लड़की भी है। इधर हम देखते हैं कि वाइल्ड डॉग सुकिया के ऊपर अटैक कर देता है और इधर सैन सोचता है कि अगर उसे कुछ हो गया तो मैं ग्रैंडमा को क्या कहूँगा। वो जल्दी से भाग कर आता है तो देखता है कि वो बैठी थी और वाइल्ड डॉग भी आराम से बैठा है और कहते हैं कि तुमने इसे कंट्रोल कर लिया, आखिर हो कौन तुम। लेकिन सुकिया को तो बहुत ही चक्कर आ रहे थे और वो उसकी बाहों में गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। सैन उसे गोद में उठा लेता है, जो देखकर मैनेजर के तो होश ही उठ जाते हैं कि बॉस ने एक लड़की को गोद में उठाया। कुछ मिनट्स में ही उसे होश भी आ जाता है। सुकिया सोचने लगती है कि जब भी मैं अपनी पावर्स का यूज़ करती हूँ मुझे बहुत ही वीक फील होता है, लेकिन इस बार मुझे इतनी जल्दी होश आ गया, जरूर ये इसी की वजह से हुआ है और उसे कसकर हक कर लेती है। सैन सोचने लगता है कि ये लड़की मेरे इतना करीब होने की कोशिश क्यों कर रही है। उसे लाकर बेड पे फेंक देता है और उसके फेस पर चाकू चलाते हुए कहता है कि कितने टाइम बेहोश होने का नाटक करोगी, कुत्ते को खिला दूँ क्या। वो कहती नहीं नहीं मैं तो उठ गई। सैन कहता कि मुझे नहीं पता था कि तुम एनिमल्स को कंट्रोल भी कर लेती हो। सुकिया कहती है कि बस बस इतनी तारीफ मत करो, मैं तो बचपन से ही टैलेंटेड हूँ। सैन पूछता है कि बताओ तुम यहाँ पर क्यों आई हो, तुम्हारा क्या मकसद है। सुकियो धीरे से पूछती है कि क्या तुम्हें भविष्यवाणी पर यकीन है।
सैन हंस के कहता है कि अच्छा तो तुम्हारा मतलब ये है कि हम Destiny से जुड़े हुए हैं और हम दोनों शादी कर लेंगे तो लंबी उम्र जिएंगे। सुकिया कहती है कि हाँ। सैन कहता है कि क्या बकवास है। सुकिया सोचती है कि इतनी आसानी से काम नहीं बनने वाला और वो उसे किस करने लगती है। सैन सोचता है कि ये लड़की पागल है क्या, लेकिन सुकिया सोचती है कि वाओ कितनी एनर्जी मिल रही है और उसे और ज़्यादा किस करने लगती है और उसे छोड़ ही नहीं रही होती तो वो उसे धक्का मार देता है। सुकिया कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ इसलिए तुमसे शादी करना चाहती हूँ। वो उसे धमकाते हुए कहता है अच्छा तुम मुझसे प्यार करती हो, हम लोग कब और कहाँ मिले थे और तुम कब से मुझसे प्यार करती हो। सुकिया सोचती है कि इसका तो बस मैं थोड़ा बहुत ही पास देख पा रही हूँ और कहती है कि जब तुम्हारे मॉम डैड जिंदा थे तब मैंने तुम्हारी फ़ोटो देखी थी। जो सुनकर सैन उस पर गुस्सा करने लगता है और कहता है कि जिसने आखिरी बार मेरे मॉम डैड की बात की थी वो जिंदा नहीं बचा है और उसे चाकू से हर्ट कर रहा होता है। तभी मैनेजर आकर बताता है कि ग्रैंडमा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, जल्दी चलिए। वो कहता है जल्दी से गाड़ी निकालो और जाने लगता है। सुकिया कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी, मैं ग्रैंडमा को बचा सकती हूँ। सैन कहता है कि तुम्हारा प्यार तो बकवास निकला, मुझे नहीं लगता कि तुम बचा पाओगी, तुम झूठ बोल रही हो ना। सुकिया कहती है कि हमारे पास कोई और रास्ता भी तो नहीं है, प्लीज़ मुझे ले चलो। सैन उसे देखकर सोचता है कि तुम्हें क्या लगता है कि ग्रैंडमा तुम्हारी मुझसे शादी करवा देगी, ऐसा मैं कभी नहीं होने दूंगा। और उसका मेकअप करके उसे ले आता है। सुकिया कहती है कि तुमने मुझे इतना अगली पेंट क्यों किया है। उससे कहता है कि अपना मुंह बंद रखो और सोचता है कि अब तो ग्रैंडमा इसे बिल्कुल नहीं पहचान पाएगी और उसे मास्क भी पहनने के लिए देता है। सुकिया कहती है कि अब ये मास्क क्यों पहना रहे हो। सैन कहता है कि तुम इतनी अगली जो हो। सुकिया को उस पर बहुत ही गुस्सा आ रहा था, लेकिन सोचती है कि बस एक बार शादी हो जाए उसके बाद तो मैं ऐसे छोड़ूंगी नहीं। फिर वो आकर देखते हैं कि ग्रैंडमा पागलों की तरह बिहेव कर रही है। डॉक्टर कहने लगता है कि ग्रैंडमा का ब्रेन डैमेज हो रहा है, अब हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। सैन उस पर गुस्सा करने लगता है कि मैंने तुझे इतने पैसे दिए और तू बोल रहा है कि कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन तभी सुकिया देखती है कि ग्रैंडमा के चारों ओर इविल स्पिरिट है, तो वो कहती है कि तुम सबको लेकर बाहर जाओ, मैं ग्रैंडमा को ठीक कर दूंगी। सैन गुस्से से कहता है कि तुम्हें यह मजाक का टाइम लग रहा है, लेकिन ग्रैंडमा की हालत बिगड़ रही थी। वो कहती है कि अगर ग्रैंडमा को बचाना है तो निकलो यहाँ से। सैन डॉक्टर्स को बाहर जाने के लिए कहता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हें सिर्फ दस मिनट देता हूँ, अगर ग्रैंडमा को ठीक नहीं किया तो तुम जिंदा नहीं बचोगी, और बाहर चले जाता है। तभी असिस्टेंट आकर उसे सुकियाओ की डिटेल्स बताती है और कहती है कि सुना है कि वह लड़की बहुत ही ज़्यादा इविल है, तो बॉस आपको उससे बच के रहना चाहिए। तभी सुकिया बाहर निकलती है और कहती है कि ग्रैंडमा ठीक है, मैं वॉशरूम होकर आती हूँ। सैन देखता है कि उसके हाथ पर ब्लड लगा है, तो वो जल्दी से भागकर ग्रैंडमा के पास आता है, लेकिन ग्रैंडमा आराम से सो रही होती है। असिस्टेंट कहती है कि ग्रैंडमा को तो एक भी खरोच नहीं है, इसका मतलब कि ये ब्लड सुकियाओ का है। सैन सोचता है इसका मतलब कि उसे चोट लगी है। इधर सुकिया अपनी पावर का यूज़ करने की वजह से बहुत ही ज़्यादा वीक फील कर रही होती है और सोचती है कि अब मैं अपनी एनर्जी वापस कैसे लूँ, पिछली बार तो मिस्टर सैन की केस बहुत काम आई थी, मुझे फिर से वही एनर्जी चाहिए। तभी सैन आकर कहता है कि तुम क्या इमेजिन कर रही हो। वो कहती है कि अपनी पिछली बार की किसको याद कर रही थी। सैन कहता है कि अपना ड्रामा बंद करो। वो उसका हाथ पकड़ कर कहती है कि कोई बात नहीं, तुम्हें भी धीरे धीरे मुझसे प्यार हो जाएगा। ग्रैंडमा अब ठीक है, तुम्हें कैसा फील हो रहा है?
सेन सोचता है कि पहली बार किसी ने पूछा कि मैं कैसा फील कर रहा हूँ। सेन पूछता है कि तुम्हें चोट कैसे लग गई, लेकिन वो कुछ नहीं बताती और कहती है बहुत दर्द हो रहा है और उसका हाथ पकड़ने लगती है। सेन सोचता है कि इसने ग्रैंडमा की जान बचाई है तो हाथ पकड़ने देता हूँ। फिर उसका हाथ पकड़ कर ले जाता है, उसे मेडिसिन लगाने लगता है और सुकिया तो बस एक तक उसे ही देखे जा रही थी और सोचती है कि इतनी जल्दी पट्टी कर दी, अभी तो मैं सही से एनर्जी अब्जॉर्ब भी नहीं कर पाई थी। तभी असिस्टेंट आकर बताती है कि बॉस आपको ग्रैंडमा ने बुलाया है। वो जाने लगता है तो उसे रोककर कहती है कि तुम वापस कब आओगे, लेकिन वो उसे अपने काम से मतलब रखने का बोलकर वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद असिस्टेंट सुकिया उसे कहती है कि सुकिया हमारे बॉस को लड़कियों में कभी इंटरेस्ट था ही नहीं, तो बेटर होगा कि तुम उनसे दूर रहो। सुकिया कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम्हारे बॉस की शादी तो मुझसे ही होगी, इसलिए तुम्हें मेरी नहीं अपनी चिंता करनी चाहिए, ये अपने पास रखो, ये तुम्हारी जान बचाएगा। असिस्टेंट मना कर रही होती है तो कहती है कि अपनी जान प्यारी नहीं है क्या, तो असिस्टेंट उसे उठाकर ले जाती है। इधर ग्रैंडमा सेन से कहती है कि जब मैं बेहोश थी तो मुझे उस लड़की की आवाज़ सुनाई थी जिसने मेरी जान बचाई थी, क्या तुमने उसे ढूंढ लिया? सेन कहता है नहीं तो आपको कोई वहम हुआ होगा, अभी मैं उसे ढूंढूंगा। ग्रैंडमा कहने लगती कि इतना टाइम क्यों लग गया, तू तो प्रेसिडेंट है ना, टीवी के सारे प्रेसिडेंट तो तुरंत ही ढूंढ लेते हैं हीरोइन को। अपने असिस्टेंट को ऑर्डर देते हैं और वो कुछ ही टाइम में उसे पकड़ कर ले आता है। तो तुझ में और उनमें डिफरेंस क्यों है? वो सोचने लगता है कि ग्रैंडमा का टीवी तोड़वाना पड़ेगा। ग्रैंडमा कहती कि मैं तुझे सिर्फ दो दिन का टाइम दे रही हूँ, जल्दी से मेरी बहू को ढूंढ के ले आना। अगर तूने जल्दी नहीं ढूंढा उसे तो कोई और उसे पटा लेगा, तुझे पता नहीं लव राइवल्स भी होते हैं, जल्दी करना वरना मैं कूद जाऊंगी। वो कहता है ठीक है ग्रैंडमा। तभी देखता है कि ग्रैंडमा के पिलो के नीचे कुछ रखा है। जब वो घर जाता है तो देखता है कि सुकिया सो रही है, तो कहता है कि जल्दी उठो, कब तक नाटक करोगी। सुकिया कहने लगती है कि मैंने अपनी पावर्स यूज़ की थी ना, तो मैं बहुत कमज़ोर हो गई हूँ, बहुत ठंड लग रही है, प्लीज़ मुझे हग कर लो। सैन पूछता है क्यों, तो वो बताती है कि मुझे बचपन से बीमारी है, मैं गर्मी नहीं फील कर सकती, लेकिन तुम्हारी वजह से मुझे वार्म फील होता है, जल्दी से मुझे वार्म कर दो। लेकिन सैन उससे पूछने लगता है कि आखिर तुम हो कौन और ये क्या है। सुकिया सोचने लगती कि इसकी जगह कोई और होता तो उसका तो मैं काम ही तमाम कर देती, लेकिन खुद पर कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि मेरी लाइफ तो इसी के हाथों में है। और फिर बताती है कि मैं बचपन से ही इविल पैदा हुई थी, लेकिन तब मेरी सिस्टर ने मेरी जान बचा ली थी, फिर मुझे माउंटेन पर रहने जाना पड़ा। सेन कहता है इसका मतलब तुम जादूगरनी हो। वो कहती है जादूगरनी थोड़ी ना, तुम मेरा भरोसा क्यों नहीं करते, ये मैंने ग्रैंड माँ के पास सिर्फ इसलिए रखा था ताकि वो प्रोटेक्ट रहे। और जानबूझकर बातों के बहाने उसका हाथ पकड़ कर रखती है और कहती है कि मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जा सकती, अगर मैं तुम्हें छोड़ के गई तो मैं मर जाऊंगी। सेन कहता है कितने लड़कों को ये सेम लाइन बोल चुकी हूँ। वो कहती है कि सिर्फ तुम ही को बोली है, और सोचती है कि ये आइस क्यूब पिघल क्यों नहीं रहा। लेकिन सैन तो जाने लगता है, उसे पीछे से हग कर लेती है। वो सोचती है कि वाह कितना वार्म फील हो रहा है, लेकिन सैन छुड़ा रहा होता है और वो छोड़ ही नहीं रही होती है। गलती से सैन की बेल्ट उसके हाथ में आ जाती है और उसकी पैंट निकल जाती है, लेकिन वो उसे देख रही होती है। सैन गुस्से से कहता है कि देख लिया। वो कहती है सॉरी सॉरी, मैंने जानबूझकर नहीं किया। तभी असिस्टेंट आकर देखती है ये क्या चल रहा है। सैन उसे बाहर निकाल देता है। जिसके बाद सैन जब जा रहा होता है तो कहती है कि रुको रुको ऐसे मत जाओ, ये रेड धागा बांध कर जाओ, ये तुम्हें प्रोटेक्ट करेगा। वो मना कर रहा होता है तो ज़बरदस्ती उसके हाथ में बांध देती है कि अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं भी नहीं बच पाऊँगी।
और फिर कहती है कि मुझे भी ले चलो ना, लेकिन वो कार आगे बढ़वा लेते हैं। सुकिया पीछे से गुस्सा करती रह जाती है। सेन धागे को देखकर सोच रहा होता है कि ये लाल धागा मेरी जान बचाएगा, क्या बकवास करती है, और खोलने लगता है लेकिन उससे खुलता ही नहीं है। असिस्टेंट कहने लगती है कि भले ही सुकिया इतना बकबक करती है लेकिन वो आपको बहुत लाइक करती है और मुझे तो लगता है कि आप भी। सैन कहता है कि तुम्हें मेरे बारे में कुछ ज़्यादा नहीं पता, तो असिस्टेंट अपनी बोलती बंद कर लेती है। इधर सुकिया को उसकी सिस्टर मिल जाती है। वो देखती है कि उसकी दीदी को बहुत ही चोटें लगी हैं, तो वो पूछती है कि जीजा तुम्हें अभी भी बुली करता है। उसकी दीदी तो मना कर रही होती है लेकिन वो उसका पास देख लेती है और सोचती है कि जीजा सुधरा नहीं अभी तक, और सोचती है कि अरे नहीं, मेरी दीदी तो और भी बड़ी प्रॉब्लम में है। तभी वहाँ पर कुछ गुंडे आ जाते हैं और उसकी दीदी से पैसे मांगने लगते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे पति ने उधार लिए थे, बदले में उसने तुम्हारा घर गिरवी रखा है, तो हम घर लेने आए हैं। सिस्टर कहती है कि कभी नहीं, ये घर मेरे मॉम डैड का है, मैं कभी नहीं दूंगी। तो गुंडा उसे मारने लगता है लेकिन सुकिया उसका हाथ तोड़ देती है। उसकी दीदी कहती है कि सुकिया तुम जाओ यहाँ से, ये लोग बहुत खतरनाक हैं। तो गुंडा गुस्से में आकर उसे डंडा मारने जाता है लेकिन वो उसका भी हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि तुमने पास में बहुत ही बुरे काम किए हैं और उसका बायोडाटा बताने लगती है कि तुम्हारी वाइफ के तीन बच्चे हैं और अभी वो प्रेग्नेंट भी है, अगर चौथे को बचाना है तो चले जाओ यहाँ से। वो कहता है अच्छा बाकी सब तो सच है लेकिन मेरी वाइफ प्रेग्नेंट थोड़ी ना है। तभी उसे फ़ोन आता है और उसकी वाइफ बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, तो वो गुंडा सुकिया के आगे झुक जाता है और उससे माफ़ी मांगने लगता है और कहता है कि मेरे बच्चे को बचा लो, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। सुकिया उससे कहती है कि तुमने जिसको पैसे दिए हैं उसी से जाकर वापस लो और अपने जीजा का एड्रेस बता देती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि एक आदमी सैन के सामने झुक रहा होता है और उससे माफ़ी मांग रहा होता है। तभी उसका ब्लड उसके शूज़ के ऊपर गिर जाता है, तो वो कहता है कि लगता है तू अब जिंदा नहीं रहना चाहता। तो वो जल्दी से साफ करके उससे माफ़ी मांगने लगता है लेकिन वो उसे लात मार देता है और उसके गुंडे उसे पकड़कर वाइल्ड डॉग के पास छोड़ आते हैं। तभी असिस्टेंट बताती है कि अभी एक और पर कर्जा बाकी है। वो कहता है अच्छा सुकिया का ब्रदर इन लॉ यानी कि इसीलिए मेरे पास आई है, इसलिए तो सुकिया पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है और वापस जाते टाइम रेड धागा खोलने लग जाता है। तभी उनके कार के सामने एक कार आ जाती है और इधर सुकिया के हाथ में भी खरोचे आ जाती है। वो सोचती है कि ज़रूर सेन खतरे में है। इधर असिस्टेंट कहती है कि हमारा इतना बड़ा एक्सीडेंट हुआ फिर भी हम बच गए, ज़रूर सुकिया की वजह से बचे हैं। लेकिन सैन तो गुस्से से वो धागा फेंक देता है और कहता है कि ये बस एक कोइंसिडेंट था। तभी असिस्टेंट को सुकिया की कॉल आती है और वो सैन के बारे में पूछ रही होती है। तभी सैन उठकर कहता है कि तुम किससे बात कर रही हो। वो डरकर अपना फ़ोन छोड़कर कहती है कि मैं बिल्कुल भी आपको धोखा नहीं दे रही। सैन फ़ोन उठाता है तो पता चलता है सुकिया है। सुकिया कहती है कि जल्दी से गेट खोलो, मैं बाहर ही खड़ी हूँ। वो विंडो से देखता है कि बाहर से हेलो कर रही है तो उसे पकड़कर अंदर ले आता है और कहता है कि तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो ना, मेरे लिए जान भी दे सकती हो। उसे अपने क्लोज करके चाकू से धमकाने लगता है। वो कहती है कि पता नहीं तुम मुझे जान से क्यों मारना चाहते हो, मैंने तो रेड धागा तुम्हारी जान बचाने के लिए दिया था लेकिन तुमने उसे फेंक दिया, तो इसे अपने पास रख लो। सैन कहता है कि आखिर कितने झूठ बोलोगी। वो कहती है कि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो ठीक है, मैं मर जाती हूँ। तो वो उसे धमकाते हुए कहता है कि तुम सचमुच मरना चाहती हो। तभी वो जख्मी आदमी उठकर सैन को चाकू मारने वाला था लेकिन वो बीच में आ जाती है और चाकू उसे लग जाता है।
सैन देखता है कि उसे बहुत ही ब्लड बह रहा है। वो कहने लगती है कि अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो वैसे भी मैं जिंदा नहीं बच पाती। नेक्स्ट सीन में वो नींद में बड़बड़ा रही होती है कि बहुत ठंड लग रही है, तो वो उसे ब्लैंकेट उड़ा देता है, लेकिन वो उसका हाथ पकड़ कर कहती है कि कितना वार्म है। वो कहता है कि पागल मेरा हाथ छोड़ो, और सोचता है कि तुमने मुझसे झूठ कहा, तुम मुझसे प्यार व्यार नहीं करती हो, बस तुम मुझे अपना वार्मर समझती हो। तभी उसे असिस्टेंट की कॉल आती है जो कहती है कि कहीं आप सुकिया के साथ तो नहीं हो। वो कहता है कि काम की बात करो, तो असिस्टेंट बताती है कि हमारे मैन गुंडे ने बताया है कि सुकिया ने अपने ब्रदर इन लॉ का एड्रेस दे दिया है, तो उसे पकड़ लिया गया है। तो सैन उसे देखकर सोचता है इसका मतलब कि तुम अपने ब्रदर इन लॉ को बचाने के लिए मेरे पास नहीं आई थी, लेकिन अगर तुम्हारा कोई और मकसद होगा तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। और अपना हाथ छुड़ा लेता है। वो कहने लगती है क्या हुआ तुम्हें, अगर तुम्हारी बॉडी में दर्द होगा तो मेरे दिल में दर्द होगा। और सोचती है जब तक इसे कुछ नहीं होगा मैं नहीं मरने वाली। और फिर से उसका हाथ पकड़ लेती हैं, जिसके बाद वो कहती है प्लीज़ मुझे अपना पर्सनल फ़ोन नंबर दे दो। लेकिन वो उठकर जाने लगता है तो उसके पैर पकड़ लेती है और कहती है मैंने तुम्हारी जान बचाई है, क्या तुम इतना भी नहीं कर सकते हैं? तो वो उसे अपना नंबर दे देता है, लेकिन फिर भी वो बकबक किए जा रही थी। तो उसे बेड पर गिरा कर कहता है कि तुम मेरा नंबर क्यों मांग रही हो। वो बताती है कि मेरी सिस्टर प्रॉब्लम में है ना, तो मैं बस तुम्हारी हेल्प लेना चाहती हूँ। तो वो कहता है कि ठीक है, तो उसे थैंक यू बोलकर हक कर लेती है। तो खुद को छुड़ाकर भाग जाता है। इधर जीजा उसकी सिस्टर को मार रहा होता है कि तूने उस गुंडे को मेरा एड्रेस क्यों बताया। वो कहती है कि मैंने नहीं बताया। तो वो कहता है कि तुमने नहीं बताया तो किसने बताया, सिर्फ तुम्हें ही पता था। जल्दी से मुझे घर के प्रॉपर्टी पेपर दे दो। वो मना करने लगती है। वो अपना बेल्ट निकालने वाला था, लेकिन तभी सुकिया आकर उसे सबक सिखाती है। जिसके बाद सिस्टर कहती है कि मुझे तुमसे डाइवोर्स चाहिए। तो वो कहता है कि मैं तुम्हें कभी डाइवोर्स नहीं देने वाला, और उसे चाकू मारने के लिए जाता है। तभी बीच में सैन आकर चाकू हाथ से पकड़ लेता है। वो सोचती कि इसने मेरे लिए चाकू पकड़ लिया, कहीं ये पागल तो नहीं हो गया, और कहती है कि छोड़ो इसे, तुम्हें कितना ब्लड निकल रहा है। तभी सेक्रेटरी आकर जीजा को किक कर देता है। तो वो तुरंत ही माफ़ी मांगने लगता है कि मुझे माफ़ कर दो, मैं डिवोर्स के अपना सब कुछ दे दूंगा। सैन को इतना ब्लड निकल रहा होता है तो वो रो रही होती है। सैन पूछता है क्या हुआ तुम्हें। वो कहती है जल्दी चलो वरना इन्फेक्शन हो जाएगा, जल्दी से तुम्हें दवा लगानी होगी। सैन कहता है कि कितना ड्रामा करोगी। वो कहती है कि मैं ड्रामा नहीं कर रही, अगर तुम्हें हॉस्पिटल नहीं जाना तो मैं दवा लगा दूंगी। सैन कहता है कि तुम मुझे बच्चा समझ रही हो। वो कहती है नहीं नहीं मैं तुम्हें बच्चा नहीं समझ रही, और उसे पकड़ कर ले जाती है। जो देखकर सेक्रेटरी तो शॉक्ड ही हो जाता है कि बस पहली बार किसी की बात मान रहे हैं। जब डॉक्टर दवाई लगा रहा होता है तो वो कहती है कि आराम से करो, दर्द नहीं होना चाहिए। डॉक्टर कहते हैं कि आराम से ही कर रहा हूँ, लगता है तुम अपने बॉयफ्रेंड को कुछ ज़्यादा ही प्यार करती हो। वो खुश हो रही थी, लेकिन सैन खांसने लगता है। तभी असिस्टेंट आकर बताती है कि जिसने आपका एक्सीडेंट करवाने की कोशिश की थी वो पकड़ा गया। फिर वो जाने लगता है तो सुकिया कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। पहले तो वो मना कर रहा होता है, लेकिन फिर उसे अपने साथ ले जाता है और सोचता है कि ये तो मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रही। लेकिन सुकिया सोच रही होती है कि अगर ये मेरी Destiny ना होता तो मैं इसका पीछा क्यों करती। नेक्स्ट सीन में उस गुंडे से पूछते हैं कि तुम्हें किसने भेजा, वो नहीं बता रहा होता, लेकिन जैसे ही सुकिया उसके पीछे चिट लगाती है तो वो बता देता है कि मुझे जोंग ने भेजा है। जोंग जो होता है सैन का कज़न होता है। तभी वहाँ पर ग्रैंडमा आ जाती है और कहने लगती है कि अरे ये तो वही लड़की है जिसने मेरी जान बचाई थी, आखिर तो भी सीरियल वाला प्रेसिडेंट निकला, मेरी बहू को ढूंढ ही लिया।
वो कहती है बहू? हाँ ग्रैंडमा, मुझे भी मिस्टर सैन बहुत पसंद है। ग्रैंडमा खुश होकर कहती है ठीक है तो फिर मैं जल्दी तुम दोनों की शादी करवा दूंगी। सुकिया तो बहुत ज़्यादा खुश हो रही होती है कि हमारी शादी हो जाएगी, लेकिन वो उसे साइड करके ग्रैंडमा के पास आता है और कहता है कि आपके डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट है, इसलिए मैं आपको फ़ौरन भेज रहा हूँ। सुकिया सोचती है कि ये जानबूझ के ग्रैंडमा को फ़ौरन भेज रहा है ताकि हमारी शादी ना हो पाए। ग्रैंडमा गुस्सा करने लगती है और फिर सुकिया उसे कहती है कि मुझे वापस आने में कुछ टाइम लगेगा, लेकिन मैं आते ही जल्दी तुम दोनों की शादी करवा दूंगी, तब तक तुम इसका अच्छे से ध्यान रखना, मुझे पता है कि तुम इसे कंट्रोल कर सकती हो। सुकिया सोचने लगती है कि लगता है कि ग्रैंडमा को कुछ ज़्यादा ही उम्मीदें हैं मुझसे, लेकिन इस खड़ूस को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। सैन भी सोचने लगता है कि जब ग्रैंडमा चली जाएगी तभी मैं अंकल और उस जोंग को सबक सिखा पाऊंगा। नेक्स्ट सीन में सैन आराम से पियानो बजा रहा होता है और उसके गार्ड जोंग की पिटाई कर रहे होते हैं। जोंग कहने लगता है कि तुम्हें क्या लगता है कि ऐसे करके सारी प्रॉपर्टी तुम्हें मिल जाएगी, लेकिन सेक्रेटरी उसको चाकू मार देता है और फिर कहता है कि बॉस आपको किसी लड़की का फ़ोन आ रहा है और फ़ोन उठा लेता है। सैन कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा फ़ोन उठाने की। वो फ़ोन सुकिया का होता है। वो पूछने लगती है कि कहाँ हो तुम, मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। सेक्रेटरी सोचता है कि लगता है बॉस की गर्लफ्रेंड है। सैन कहता है कि तुम्हें कहीं आने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ हो वहीं पर बैठी रहो, मैं वहीं आ जाऊँगा। तभी वहाँ पर कुछ गुंडे आ जाते हैं। जोंग कहने लगता है कि तुम्हें क्या लगा कि मेरे इलाके में आकर तुम मुझे ही मार दोगे, अब मेरे गुंडे आ गए, तुम नहीं बच पाओगे। सुकिया फ़ोन पर सुन लेती है तो पूछती है क्या चल रहा है वहाँ पे। सैन कहता है कि तुम वहीं रहो, मैं काम निपटा कर आता हूँ, और फ़ोन कट कर देता है। लेकिन सुकिया सोचने लगती है कि नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी, और वो उस जगह पर पहुंच जाती है, लेकिन वहाँ पर सैन नहीं होता तो उसे कॉल करने लगती है, लेकिन उसे फ़ोन भी नहीं लग रहा होता, तो वो वहाँ पर सैन को ढूंढने लगती है। कहाँ हो तुम, तुम ऐसे मर नहीं सकते। सेक्रेटरी उसे देख रहा होता है और सैन से कहता है कि देखो तो सही, वो लड़की तुम्हारे लिए कितना रो रही है, लगता है तुमसे बहुत प्यार करती है। सैन सोचता है कि ये कितना परेशान करती है और फिर उसके पास जाता है, लेकिन वो उसे देखकर बहुत खुश हो जाती है और उसे हग कर लेती है और कहती है पता है मैं कितना डर गई थी, मैं भी तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊंगी। सैन कहता है कि तुम्हें लगता है कि मैं इतनी आसानी से मर जाऊंगा, आगे से दोबारा रोना मत वरना मैं तुम्हें जंगल में छोड़ आऊँगा। तभी वहाँ पर सेक्रेटरी आता है, उसे बताने लगता है कि मैं मिस्टर सैन का सेक्रेटरी हूँ, लेकिन तुम मुझे ब्रदर बोल सकती हो, और उसे हैंडशेक करने के लिए जाता है, लेकिन सैन उसे घूरने लगता है तो कहता है कि कोई बात नहीं, ऐसे ही ठीक है, और बताता है कि बॉस ने तो उन गुंडों को कब का सबक सिखा दिया था। सुकिया कहती है कि सेक्रेटरी क्या तुम्हारा कोई भाई है? सैन सोचता है कि कहती तो है कि मुझसे लाइक करती है और अब इसके भाई के बारे में पूछ रही है, और कहता है कि तुम्हारे पास बहुत टाइम है दूसरों के मामलों में टांग अड़ाने का, और गुस्से से वहाँ से चला जाता है। वो सोचती कि इसे क्या हो गया, इसका क्यों मुंह फूल गया, और जाते हुए सेक्रेटरी से कहती है कि तुम्हारे भाई को कहना कि इस कंपनी में इन्वेस्ट कर दे, और चली जाती है। सेक्रेटरी हैरान हो जाता है कि इसे कैसे पता कि मेरा भाई इन्वेस्ट करता है। सुकिया उसके पीछे पीछे भागते हुए आती कि मेरे लिए कार रोको, लेकिन सैन अपने असिस्टेंट को कार आगे बढ़ाने के लिए बोल देता है तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है। लेकिन जैसे ही सैन का फ़ोन आता है तो कहती कि हाँ बताओ मिस्टर सैन। देखती है कि सैन की कार वापस आई है, उसे बहुत गुस्सा तो आ रहा होता है लेकिन खुद पर कंट्रोल करके वहाँ जाती है। सैन उसे कार में बैठने के लिए कहता है तो वो कार में बैठ जाती है और उससे पूछती है कि तुम अभी गुस्सा क्यों थे। वो कहता है कि खुद ही सोच लो और अगर ना समझ में आए तो निकल जाओ यहाँ से।
और सोचता है कि मेरे सामने दूसरे लड़कों में इंटरेस्ट ले रही थी और पूछती है कि मैं गुस्सा क्यों हूँ। सुकिया उसे कहती है कि हाँ मैं सोचती हूँ, और फिर मन में सोचने लगती है कि इस खड़ूस के बारे में क्या सोचना, जब देखो मुंह फुला लेता है। तभी फ़ोन में देखती है कि सेक्रेटरी के भाई ने इतने सारे पैसे कमा लिए, जो देखकर सैन और भी ज़्यादा जेलस हो रहा होता है। और सैन से कहने लगती है कि अपने सेक्रेटरी को बता दो कि मैंने जो फ्यूचर प्रिडिक्ट किया था वो गलत निकला, उसे डबल टाइम नहीं ट्रिपल टाइम प्रॉफिट होना था। सैन कहता है अच्छा तो तुम मुझसे फ्यूचर बता रही थी पैसों वाला। वो कहती है और नहीं तो क्या। सैन सोचता है कि अच्छा अच्छा, इसका मतलब तुम सिर्फ मुझे ही लाइक करती हो। नेक्स्ट सीन में वो उसकी कार में बैठने के लिए कहती है, लेकिन सैन मना कर देता है। तो वो असिस्टेंट से कहने लगती है कि प्लीज़ मुझे आगे तक छोड़ दो, फिर मैं चली जाऊंगी। तो सैन असिस्टेंट को इशारा करता है तो वो कहती है ठीक है बैठ जाओ। वो बैठने लगती है तो सैन स्माइल कर रहा होता है। सुकिया उसे बताती है कि मैं कुछ सामान लेने जा रही हूँ। सैन उसे अपना क्रेडिट कार्ड देने वाला था, तभी उनकी गाड़ी के सामने एक कार आकर रुकती है तो वो जल्दी से उसे पकड़कर नीचे छुपा लेता है और उससे कहता है कि तुम कार में ही छुप कर रहना, बाहर मत निकलना। फिर सैन गाड़ी से बाहर निकल कर कहता है कि अंकल ने मुझे मारने के लिए तुम्हें भेजा है ना। वो गुंडा सैन के मॉम डैड के बारे में कुछ बोलता है तो सैन गुस्से से उसे पेन मार देता है, जो देखकर सुकिया डर रही होती है। तभी वहाँ पर सैन के गुंडे भी आ जाते हैं। वो गुंडा कहने लगता है कि अगर तुमने मुझे मारा तो तुम्हारे अंकल तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, लेकिन वो उसे कार पे पटक कर उसके हाथ पे मारने लगता है और कहता है कि अगर दोबारा मेरे मॉम डैड के बारे में कुछ बोला तो सीधा तुम्हें उनके पास ही पहुंचा दूंगा। और उसका ब्लड कार के शीशे पर होता है, जो देखकर सुकिया डर रही होती है और सोचती है कि ये मेरी तरफ क्यों देख रहा है। सैन वापस कार में आता है और उससे पूछता है कि क्या तुम मुझे ऐसे देखकर डर गई। वो कहती है मुझे डर नहीं लग रहा, मुझे बस तुम्हारी चिंता हो रही, तुम्हें चोट तो नहीं लगी। और सोचती है कि तुम्हारी लाइफ ही मेरी लाइफ है, मैं तुम्हें ऐसी लाइफ नहीं जीने दूंगी। सैन भी उसे देखकर सोचता है कि भले ही ये नाटक कर रही है लेकिन कितना रियल लग रहा है। फिर उसे अपना हाथ छुड़ा लेता है। वो कहती है कि प्रॉमिस करो कि तुम दोबारा ऐसा कुछ भी नहीं करोगे जिससे तुम हर्ट हो। सैन कहता है कि अगर तुम ऐसे बकवास बातें करोगी तो बाहर फेंक दूंगा। तो वो अपना मुंह बंद कर लेती है। वो जब जाने लगती है तो उसे अपना क्रेडिट कार्ड देता है कि इससे सामान ले लेना। वो खुश हो जाती है और कहती है कि तुम कितने अच्छे हो और उसे हग करने के लिए जाती है, लेकिन वो कहता है कि मुझसे चिपकने का बहाना मत ढूंढो। तो फिर वो कार से उतर कर बाय बोलकर चली जाती है। जिसके बाद सैन जब बाद में घर आता है तो देखती है कि उसके सर पर चोट लगी है। वो पूछने लगती है कि तुम्हारे सर पर चोट कैसे लग गई, लेकिन वो कुछ नहीं बताता। फिर वो कहती है कि ये मैंने तुम्हारे लिए बनाया है, इसे अपने पास रखना है, ये तुम्हें प्रोटेक्ट करेगा। सैन कहता है कि तुम बच्चों जैसी हरकतें क्यों करती हो। जिसके बाद सुकिया असिस्टेंट को मैसेज करके पूछती है कि, कि मिस्टर सैन को चोट कैसे लग गई। असिस्टेंट बताती है कि अंकल की वजह से। तो वो कहती है कि अंकल तुम्हें तो मैं छोड़ूंगी नहीं। जिसके बाद वो सैन फैमिली की एक पार्टी में पहुंच जाती है, जहां पर सारे लोग सैन को Mafia gangster बोलकर उसका मजाक बना रहे होते हैं। तो वो सबसे कहती है कि तमीज़ से बात करो, अगर किसी ने मेरे फियांसे के बारे में एक शब्द भी बोला तो वो जिंदा नहीं बचेगा। सैन की आंटी उसे थप्पड़ मारने के लिए जाती है, लेकिन वो उनका हाथ पकड़ लेती है। तभी वहाँ पर सैन आकर कहता है कि अगर मेरी फियांसे का एक बाल भी टूटा तो तुम्हारे प्यारे बेटे की उतनी हड्डियाँ टूट जाएगी। आंटी कहती है कि क्या किया तुमने मेरे बेटे के साथ। तभी उन्हें पता चलता है कि जोंग गायब है। तभी सुकिया कहने लगती है कि उस जोंग को तो मैं सबक सिखाने वाली थी, तुमने उसे पकड़ लिया। सैन सोचता है कि क्या ड्रामा कर रही है ये, और कहता है कि और नहीं तो क्या, तुम मेरी जान हो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अंकल कहने लगते हैं कि तुम्हारी आंटी तो मजाक कर रही थी, अपने भाई को छोड़ दो।
सैन कहता है मैं भी तो मजाक ही कर रहा था, जोंग मेरे पास थोड़ी ना है। अंकल कहने लगते हैं कि जिस लड़की की तुम्हारे साथ शादी भी नहीं हुई उसके लिए तुम अपनी फैमिली के खिलाफ जा रहे हो। सैन कहता है कि फैमिली, घर, परिवार मेरा ऐसा कुछ भी नहीं है और हमें बताना भूल गया, ये मेरी फियांसी है जो मेरा सब कुछ है। और सुकिया की कमर पर कुछ लगा देता है। सुकिया समझ जाती है कि मिस्टर सैन सिर्फ नाटक कर रहा है ताकि सैन फैमिली के लोग सुकिया को उसकी वीकनेस समझें। और फिर वो सुकिया को वहीं पार्टी में छोड़कर चला जाता है। बाहर उसे परेशान देखकर असिस्टेंट कहने लगती है कि आप टेंशन मत लीजिए, सुकिया के पास ट्रैकिंग डिवाइस है तो हम उसे आसानी से पकड़ लेंगे। जब वो लोग उसे आपकी मॉम के पास लेकर जाएंगे हम उस जगह को ईजिली ट्रैक कर लेंगे। सैन सोचता है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा और सेक्रेटरी को कॉल कर देता है। इधर आंटी ने सुकिया को पकड़ लिया था और उससे कहती है कि तुम्हें पता है कि मिस्टर सैन तुम्हें यहाँ पर क्यों छोड़ के गया है, क्योंकि उसकी मॉम हमारे पास है। सुकिया समझ जाती है अच्छा इसीलिए मिस्टर सैन ने उस जोंग को किडनैप किया है ताकि वो अपनी मॉम का पता लगा सके। आंटी कहती है कि अब तू हमारे साथ है तो हम तेरे सहारे से ही जोंग को बचा लेंगे। सुकिया कहती है कि मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी और वो आंटी की गर्दन पकड़ लेती है और आंटी के सहारे से बाहर निकल आती है और सेक्रेटरी उसे कार में बैठा कर ले जाता है। इधर सैन जोंग की गर्दन पर चाकू रख के पूछता है कि बता मेरी मॉम कहाँ है। वो कहता है कि तुम्हारी मॉम एक हॉस्पिटल में है, वो हॉस्पिटल का नाम नहीं बता रहा होता, इसलिए सैन उसे मारने वाला था। तभी सुकिया आकर उसे हग कर लेती है और कहती कि किसी को जान से मत मारो। सैन उसकी गर्दन पकड़ के कहता है कि तुम्हें क्या प्रॉब्लम है। वो कहती है कि अगर तुम किसी को जान से मारोगे तो तुम्हें हेल में जाना पड़ेगा, वहाँ बहुत दर्द होता है। जो सुनकर सैन सोचता है कि हेल में जाना पड़ेगा, लगता है तुम्हें पता नहीं है कि मैं ऑलरेडी हेल में ही जी रहा हूँ। सुकिया कहती कि ऐसा मत करो ना, मैं तुम्हें दर्द में नहीं देखना चाहती, मैं बस तुम्हें प्रोटेक्ट कर रही हूँ। सैन सोचता है कि क्या सच में इसे मेरी परवाह है? नहीं नहीं, ये बस नाटक कर रही है, मैं इसे लाइक नहीं कर सकता। लेकिन फिर उसे पकड़कर उसे किस करने लग जाता है और फिर उसे कहता है कि दोबारा से ऐसी बात मत करना और सोचने लगता है कि मैं सीरियस ले लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मुझसे नफरत करते हैं या फिर मेरा फ़ायदा उठाना चाहते हैं, क्योंकि रियल में तो कभी किसी ने मुझे लाइक नहीं किया। सुकिया कहने लगती है कि मैं तुम्हारी मॉम को ढूंढने में तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ, फिर तुम्हें किसी का मर्डर नहीं करना पड़ेगा। जिसके बाद वो अपनी पावर्स का यूज़ करके बताती है कि तुम्हारी मॉम ऑर्फनेज में है। जो सुनकर सैन जाने लगता है तो वो भी उसके साथ जाती है। वहाँ पर सच में उसे उसकी मॉम मिल जाती है तो वो उसे थैंक यू बोलता है और अपनी मॉम को लेकर जाने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पर अंकल और कुछ गुंडे आ जाते हैं। अंकल उसे Mafia gangster कहने लगते हैं। तो सुकिया कहती है कि तुमने क्या किया था, तुमने 20 साल पहले मिस्टर सैन की फैमिली को मारने की कोशिश की, वो भी सिर्फ प्रॉपर्टी के लिए। सैन कहता है वाह तुमने तो कमाल कर दिया। अंकल उसे मारने के लिए जाता है तो बीच में सैन आ जाता है और कहता है कि पहले पीछे तो देख लो। जहाँ पर सैन के गुंडों ने अंकल के गुंडों की पिटाई कर दी थी और जिसके बाद वो अंकल को भी पकड़ लेते हैं। जिसके बाद सैन सुकिया को हग कर लेता है। नेक्स्ट सीन में सुकिया सो रही होती है और डॉक्टर सैन को बताता है कि आप कुछ दिनों से सही से सो नहीं पाए हो, ऐसे तो आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। तभी सुकिया उठकर कहती है कि क्या बोला तुमने, मिस्टर सैन ऐसे जल्दी मर जाएंगे। उसने डॉक्टर का हाथ पकड़ रखा था तो सैन जलस होकर उसे गोद में उठा लेता है और कहता है कि इसका हाथ छोड़ो। सुकिया कहती है कि तुम मरने वाले हो।
सैन कहता है कि मैं नहीं मरने वाला, इसका हाथ छोड़ो अभी। तो वो उसका हाथ छोड़ देती है, जिसके बाद सैन उसे बिठाकर उसे सैंडल पहनाने लगा था और कहता है कि तुम इतनी पागल क्यों हो। सुखिया कहती है नहीं तो मुझे बस तुम्हारी फ़िक्र हो रही थी। और सोचने लगती है कि आज ये खड़ूस कैसे पिघल गया, मुझे अपने हाथों से सैंडल पहना रहा है। और फिर पूछती है कि क्या हुआ, तुम्हें कुछ दिनों से सही से नींद क्यों नहीं आ रही है। सैन कहता है कि कुछ दिनों से नहीं बल्कि सालों से मुझे इंसोम्निया है, इसलिए मुझे स्लीपिंग पिल्स खानी पड़ती है। और सोचता है कि अब तो मुझे स्लीपिंग पिल्स से बेटर ऑप्शन मिल गया। कहता है कि मैं सो सकता हूँ लेकिन किसी को मेरी हेल्प करनी होगी। वो कहती है ठीक है मैं ढूंढ लूँगी तुम्हारी हेल्प करने के लिए, लेकिन वो उसे पकड़ कर किस कर देता है और कहता है कि तुम मेरे साथ सो जाना, बदले में मैं तुम्हें वार्म रखूँगा। वो कहती है सच में तुम ठीक तो हो ना, तुम अचानक से ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हो, कहीं तुम्हारे दिमाग में चोट तो नहीं लग गई। सैन सोचने लगता है कि कैसी पागल लड़की है, इसे अपना फ़ायदा उठाने का इतना अच्छा चांस दे रहा हूँ, ले ही नहीं रही है। और कहने लगता है कि मुझे अभी तुम्हारी ज़रूरत है क्योंकि जोंग के साथ और भी बाकी लोग मिले हुए हैं ना, तो मुझे वही पता लगाना है। वो सोचती है अच्छा इसका मतलब इसीलिए इतना अच्छा बिहेव कर रहा था मेरे साथ। तभी मैं सोचूँ कि ये खड़ूस अचानक बदल कैसे गया, क्योंकि इसे मेरी ज़रूरत है। फिर नेक्स्ट सीन में वो सो रहा होता है तो सोचती है कि ये खड़ूस तो मेरे साथ सोना चाहता था और अब अकेले ही सो रहा है और मुझे देखने बिठा दिया। वैसे ही कितना हैंडसम लगता है सोते हुए, क्यों ना मैं सोते हुए इसे किस कर लूँ, इससे कौन सा पता चलने वाला है, मुझे एनर्जी मिल जाएगी बहुत सारी। और उसे किस करने वाली होती है लेकिन वो नींद में बड़बड़ाने लगता है कि दूर रहो मुझसे। वो कहती है कि डरो मत, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ मिस्टर सैन। वो एकदम से डर के उठ जाता है। वो कहती है कि यहाँ पर सिर्फ मैं और तुम हैं, मैं हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगी। फिर हमें पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मिस्टर सैन को बहुत से लोगों ने एक पिंजरे में बंद करके रखा था और उसे बिस्ट बोलकर मारते थे और सोचता है कि आज तक किसी ने मेरा इतना ख्याल नहीं रखा और उसे हक कर लेता है। तो वो भी उसे हक कर लेती। फिर उसकी गर्दन पकड़ कर कहता है कि तुम मुझे कभी धोखा मत देना वरना मैं तुम्हें बहुत टॉर्चर करूँगा। और फिर उसे किस करने लगता है। तभी वहाँ पर एक लड़की आ जाती है। सुकिया पूछती है कि ये कौन है, तो वो बताता है कि ये ईचेन है। और मन में सोचता है कि देखता हूँ कि सुकिया जेलस होती है या नहीं होती। ईचेन कहती है कि मैं मिस्टर सैन की बेस्ट फ्रेंड हूँ, ग्रैंडमा को बचाने के लिए मैं तुम्हारा थैंक यू करने आई हूँ। और फिर सैन से चिपकने लगती है जबकि वो उसे दूर कर रहा होता है। तो सुकिया जेलस होकर उसे धक्का मार देती है। सैन सोचता है कि लगता है मुझसे कुछ ज़्यादा ही प्यार करती है जो खुद को रोक ही नहीं पा रही जेलस होने से। इसके बाद सुकिया ईचेन से कहती है कि तुम कुछ दिनों में मरने वाली हो, लेकिन ईचेन उसकी बातों पर भरोसा नहीं करती और सैन से कहने लगती है कि तुम पिछली वाली बातों से गुस्सा हो क्या, जो तुमने नई लड़की ढूंढ ली। सुकिया सोचती है लगता है इन दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग है और ईचेन से कहने लगती है कि तुम जल्दी से मिस्टर सैन से अपनी मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर कर लो क्योंकि तुम ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रहने वाली हो। तो ईचेन गुस्से से वहाँ से जाने लगती है, जाते जाते गिरने वाली होती है तो सैन को हंसी आ जाती है। जिसके बाद सैन सुकिया उसे कहता है कि तुम इतनी जेलस क्यों हो रही थी। नेक्स्ट सीन में ईचेन पागल हो रही थी क्योंकि उस पर किसी इविल ओरे ने कब्जा कर लिया था। तो सुकिया अपने पावर से उसका इलाज करती है। जिसके बाद ईचेन के डैड उसका ध्यान रख रहे थे और सुकिया उन्हें देख रही होती है। सैन उससे कहता है कि तुम रो क्यों रही हो। वो सोचती है कि मैं सच में रो रही हूँ और कहती है कि पता नहीं अचानक से मेरे दिल में दर्द क्यों हो रहा है, क्या मैं मरने वाली हूँ। सैन कहता है कि तुम चिंता मत करो, मेरे अलावा कोई तुम्हें टच भी नहीं कर सकता। नेक्स्ट सीन में ईचेन सुकिया को थैंक यू करती है जान बचाने के लिए। तो सुकिया कहती है कि अगर तुम्हारे डैड नहीं बोलते तो मैं तुम्हें कभी नहीं बचाती।
क्योंकि तुम इसके लायक ही नहीं हो। तुमने मिस्टर सैन के साथ जो किया है वो मुझे सब कुछ पता चल गया है। अगर दोबारा उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश की तो तुम नहीं बचोगी, समझी ना। और बाहर खड़ा सैन उनकी बातें सुन रहा होता है। फिर हम उनके बचपन में देखते हैं कि ई चैन सैन के साथ बहुत ही बुरा बिहेव करती थी और अपने गुंडों से उसे बहुत पिटवाती भी थी। प्रेजेंट में सूखिया आकर सैन को हक कर लेती है और कहती है कि उस ई चैन को अब लाइक मत करना, मुझे लाइक करना। सैन सोचता है कि ये हमेशा इतनी ठंडी क्यों रहती है, ये मुझे लाइक करती है या फिर सिर्फ खुद को वार्म करने के लिए मेरे पास है। और उसकी गर्दन पकड़कर कहता है कि तुम में और उस ई चैन में क्या अंतर है। वो कहती कि बताओ मैं ऐसा क्या करूँ कि तुम्हें यकीन आ जाए कि मैंने तुमसे झूठ नहीं कहा। और फिर उससे लाइटर मांगती है। जब वो लाइटर देता है तो लाइटर जलाकर उस पर हाथ रख देती है और कहती है कि देखा मुझे गर्मी नहीं लगती, मैंने तुमसे झूठ नहीं बोला था, सिर्फ तुम ही मुझे वार्म कर सकते हो। सैन उसे गुस्से से धक्का मार देता है। तो वो कहती है कि अगर मुझे जान से मारना है तो पहले मुझे हक करके जान से मारना, और जानबूझ के बेहोश होने का नाटक करके उसके ऊपर गिर जाती है। इधर बाहर मास्टर चिल्ला रहे होते हैं लेकिन बॉडीगार्ड उन्हें अंदर नहीं जाने दे रहे होते हैं। तभी सैन आकर कहता है कि इसे मेरे वाइल्ड डॉग के पास छोड़ दो। लेकिन जब मास्टर सुखियाओ का नाम लेते हैं तो सैन उनकी गर्दन पर चाकू रखकर पूछता है कि बताओ सुखियाओ यहाँ पर क्यों आई है। इधर सुखिया सोच रही होती है कि उस खड़ूस को इंसानों से एलर्जी है क्या, हर किसी को वाइल्ड डॉग को देते रहता है, अभी जाकर उसे सबक सिखाती हूँ। लेकिन तभी वहाँ पर देखती है मास्टर आप यहाँ पे हैं। मास्टर कहने लगते हैं कि तुमने मिस्टर सैनजुई को क्यों नहीं बताया कि वो तुम्हारी Destiny है। वो सोचती है यानी मैं मिस्टर सैन को और बुद्धू नहीं बना सकती। मास्टर कहते हैं कि तुमने जो मिस्टर सैन के लिए लेटर लिखे थे वो तो कभी इन्हें मिले नहीं थे, इसलिए मैं सारे खुद ही ले आया तुम्हारे लव लेटर। वो सोचती है लव लेटर और इस खड़ूस के लिए। जब सैन उन लेटर्स को पढ़ता है तो वो लव लेटर कम और सैन की बुराइयाँ ज़्यादा लिखी हुई थी। वो कहती है क्या हुआ, तुम्हें पसंद नहीं आया, ये तो मैंने ऐसे ही लिख दिए थे, इन पर ध्यान मत दो। और फिर रोने का ड्रामा करने लगती है और कहती है कि अगर तुम्हें मेरा विश्वास नहीं है तो मुझे जान से मार दो, मैं तो भूत बनकर भी तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगी। सैन कहता है ठीक है तो विश्वास है, तो बाय बाय करके भाग जाती है। उसके जाने के बाद मास्टर कहते हैं कि ये थोड़ी पागल है लेकिन इस पर गुस्सा मत करना क्योंकि इसमें फीलिंग्स नहीं है ना। सैन कहता है क्या मतलब, तो वो बताते हैं कि सुकिया कभी किसी से प्यार नहीं कर सकती क्योंकि उसमें फीलिंग्स ही नहीं है। सैन कहता है यानी वो जो मुझे देखकर स्माइल करती है वो सब नाटक है। मास्टर कहते हैं हो भी सकता है नहीं भी, क्योंकि तुम्हारे साथ रहने से अब वो ठीक होने लगी हैं, लेकिन अगर तुम उसे लाइक नहीं करते तो मैं उसे वापस ले जाऊंगा। सैन कहता है कि मुझे उसकी नहीं उसे मेरी ज़रूरत है और गुस्से में होता है। लेकिन बाद में उसे टच करके सोच रहा होता है कि क्या मुझे गिल्टी फील हो रहा है कि इसमें इमोशंस नहीं है। फिर कहता है कि झूठी कही कि मुझसे झूठ बोलती रही कि मुझसे प्यार करती है। वो उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि बहुत ठंड लग रही है, मुझे छोड़कर मत जाओ। वो कहता है कि उठ गई हो तो नाटक क्यों कर रही हो। तो कहती है हाँ मैं अभी उठी हूँ, पर वो उसके दोनों हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि अगर तुमने मुझे दोबारा सेड्यूस करने की कोशिश की तो मैं भी नहीं जानता कि आगे क्या होगा। वो कहती है हाँ मैं समझ गई, तुम्हारा मतलब तुम मेरे साथ वन नाइट स्टैंड करोगे। और अपनी जिप खोलने लगी थी। वो दोबारा उसका हाथ पकड़ कर कहता है कि अगर मेरी जगह कोई और होता तो भी तुम ऐसे करती। वो कहती है यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, तुम इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो। तभी वहाँ पर इचन आ जाती है। वो दोनों पूछते हैं कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो। वो कहती है कि मैं तुम्हारे लिए सूप बना कर लाई हूँ और तुम ये ख़राब खाना मत खाओ। सैन कहता है कि अब तुम मुझे मत सिखाओ और अच्छा बनने का नाटक मत करो।
लेकिन सुकिया तो मज़े से बैठकर खा रही होती है। ईचन सैन को सूप देने लगती है तो सुकिया खुद पकड़ कर पीने लगती है। सैन सोचता है कि भले ही इसे लव के बारे में पता नहीं है, लेकिन फिर भी जेलस हो रही है। सुकिया ईचन से कहती है कि बिल्कुल भी टेस्टी नहीं है, मुझे नहीं खाना, तुम वापस ले जाओ। सैन भी कहता है कि जब सुकिया को पसंद नहीं आया तो ले जाओ इसे वापस। ईचन सुकिया पर गुस्सा करने लगती है तो सैन कहता है क्या कहा तुमने, लेकिन सुकिया उसे रोककर कहती है कि अगली बार से जब सूप बना के लाओ ना तो खुद बना कर लाना, मैट से मत बनवाना। ईचन कहती है कि मैंने खुद बनाया है। फिर सोचती है कि इसे कैसे पता चला। फिर वो सैन से कहने लगती है कि इसकी बात पर भरोसा मत करना, इसने पिछली बार मुझे वार्निंग दी थी कि अगर मैं तुम्हारे क्लोज होंगी तो ये मुझे जान से मार देगी, देखो मेरे पास सबूत भी है, और उसे रिकॉर्डिंग सुनाने लगती है। लेकिन सैन ने तो ये सब पहले ही सुन लिया था। ईचन कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ मिस्टर सैन, और तुम्हारी कंपनी में काम भी तो करती हूँ, मैं ही तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूँ। सुकिया सोचने लगती है कि कंपनी में काम करने से मैं भी इसकी गर्लफ्रेंड बन जाऊँगी। और फिर ईचन उसका हाथ पकड़ लेती है। सैन कहता है कि ओके, तो वो बहुत खुश हो रही थी, लेकिन फिर वो चाकू निकाल कर कहता है तुम मेरे लिए अपनी जान भी दे सकती हो ना, और उसको चाकू मारने वाला था तो वो भागने लग जाती है, लेकिन उसके बाल पकड़ लेता है। तो वो कहने लगती है कि नहीं नहीं मुझे मरना नहीं है, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुमसे कोई प्यार व्यार नहीं करती, प्लीज़ मुझे जाने दो। सुकिया सोचने लगती है कि ये खड़ूस ही नहीं बल्कि साइको भी है। सैन तो उसे हर्ट करने लगा था तो सुकिया आकर कहती है कि मिस्टर सैन मुझे भूख लगी है, चलो खाना खाने चलते हैं। तो वो उसे छोड़ देता है और उसके बॉडीगार्ड ईचन को बाहर फेंक देते हैं, लेकिन वो बाहर से चिल्ला रही होती है कि मैं तुम दोनों से बदला जरूर लूंगी। इसके बाद सुकिया बैठकर लॉलीपॉप खा रही होती है। सैन उससे कहता है कि मैंने अभी अभी ईचन को मारने की कोशिश की तो तुम तो मुझे बुरा इंसान समझ रही होगी ना। वो कहती है नहीं नहीं तुम बुरे इंसान नहीं हो, लेकिन क्या तुम्हें सब कुछ याद है जो ईचन ने तुम्हारे साथ किया था। लेकिन वो बात पलट देता है तो वो उसे हक कर लेती है। सैन सोचने लगता है कि इसे प्यार व्यार के बारे में तो कुछ पता है नहीं, लेकिन मैं इससे नफरत भी नहीं करता। नेक्स्ट सीन में सुकिया असिस्टेंट के साथ जा रही होती है, तभी वहाँ पर ईचन आ जाती है और सुकिया उसे कहने लगती है कि मिस्टर सैन तुम्हारा साथ दे रहा है इसीलिए तुम इतना उछल रही हो ना, लेकिन तुम्हें मिस्टर सैन के पास्ट के बारे में पता है, वो एक बिस्ट है, चलो मैं तुम्हें दिखाती हूँ। तो सुकिया उसके साथ चली जाती है। असिस्टेंट ये बात सैन को कॉल करके बता देती है, जो सुनकर सैन बहुत ही गुस्से में होता है और कहता है कि मैं किसी को भी सुकिया को टच भी नहीं करने दूंगा। इधर ईचन सुकिया को एक पिंजरा दिखाती है और बताती है कि पहले मिस्टर सैन को इस पिंजरे में लॉक किया जाता था और उसके साथ एनिमल्स की तरह बिहेव होता था क्योंकि लोग उसे बिस्ट कहते थे। सब लोग मिलकर उसे बुली करते थे। और तुम्हें क्या लगता है कि कोई लड़की उसके पास क्यों नहीं आती, क्योंकि उसका पास्ट है ही इतना डिस्गस्टिंग। और हंस रही होती है तो सुकिया उसे किक कर देती है और कहती है कि तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई उसके साथ ऐसा करने की, और उसके बाल पकड़कर नोचने लगती है और कहती है कि अब मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि कैसा फील होता है, और उसे ही पिंजरे में लॉक कर देती है। ईचन चिल्ला रही होती है तभी वहाँ पर गुंडे आ जाते हैं। इधर बाहर सैन भी अपने असिस्टेंट और गार्ड्स के साथ आ जाता है। असिस्टेंट सोचती है कि अगर सुकिया को कुछ भी हुआ तो मिस्टर सैन किसी को नहीं छोड़ेंगे। सैन अंदर जाने लगता है, लेकिन तभी सुकिया अंदर से कहती है कि अंदर मत आना, और खुद बाहर निकलती है और सोचती है कि मैं दोबारा तुम्हें इस हेल में नहीं जाने दूंगी। सैन कहता है कि मेरे पास आओ, वो कहती है कि नहीं मुझे ब्लड लगा हुआ है, तुम्हारे कपड़े गंदे हो जाएंगे। लेकिन सैन उसे खींचकर हग कर लेता है और कहता है कि तुम डर्टी नहीं हो, और अपने पास्ट के बारे में याद करने लगता है जहाँ पर उसके साथ बहुत बुरा बिहेव होता था। इनफैक्ट उसे लग रहा होता है कि सुकिया के साथ भी वही सब हुआ। वो दूर होने लगती है तो कहता है दूर मत होना वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। सुकिया सोचती है अच्छा ऐसा लग रहा है कि मैं खुद को डर्टी समझ रही हूँ जबकि ये खुद की बात कर रहा है, और उससे कहने लगती है कि तुम डर्टी नहीं हो, तुमने कभी कोई गलती नहीं की है, बल्कि डर्टी तो वो लोग हैं जिन्होंने तुम्हारे साथ गलत किया है।
सैन कहता है कि मुझे बाकियों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम मुझे लाइक करती हो ना। लेकिन वो कोई जवाब नहीं देती तो सैन गुस्से से उसे काट लेता है। सुकिया सोचती है कि सैन बिल्कुल बच्चे की तरह है और उसे कहती है कि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ। तो वो उसे हग कर लेता है और पूछता है कि ये ब्लड किसका है, तो वो बताती है कि ये ईचेन और उसके गुंडों का है, वो मुझे मारने आए थे तो मैंने उन्हें सबक सिखा दिया। सैन अपने गार्ड से कहता है कि सबको पकड़ लो, कोई बच के नहीं जाना चाहिए, और फिर सुकिया को कार में ले जाता है और उसे किस करने लगता है। वो उसे किस किए ही जा रहा था तो सुकिया कहती है बस करो, मुझे अब ठंड नहीं लग रही है। सैन कहता है लेकिन मुझे गर्मी लग रही है, और उसे फिर से किस करने लगता है और फिर उससे पूछता है कि तुम्हें मुझसे डर तो नहीं लगता। सुकिया कहती है कि नहीं, बल्कि मुझे अफसोस होता है कि काश मैं तुमसे पहले मिल गई होती और मैं तुम्हें पहले प्रोटेक्ट कर पाती। सैन कहता है ठीक है, अब से मेरी ज़िंदगी तुम्हारे नाम। लेकिन तभी उसे कॉल आ जाता है और वो कहता है कि मुझे जाना होगा, और उसे कार से बाहर निकाल कर कार भगा कर ले जाता है। जिसके बाद वो उसे बहुत कॉल करती है लेकिन उसका कॉल भी नहीं लग रहा होता, तो उसकी लोकेशन ट्रैक करके वहाँ पर पहुँचती है। वो वहाँ पर जाकर सैन को ढूंढने लगती है तो देखती है कि वहाँ पर सैन का ब्लड पड़ा है, तो वो रोते हुए सैन को आवाज़ लगाने लगती है। सैन वहीं पर जख्मी पड़ा होता है और सोचता है कि अगर सुकिया ने मुझे इस हालत में देखा तो वो बहुत रोएगी, मैं उससे ऐसा नहीं मिलूंगा। और उसे मैसेज करता है कि मैं मरा नहीं हूँ, तुम रो क्यों रही हो। वो कहती है तो फिर बाहर क्यों नहीं आ रहे हो, तुम ज़रूर यहीं पे हो। वो उसे ढूंढते हुए उसके पास ही आने लगती है तो वो उसकी आंखों पर हाथ रख लेता है और कहता है कि मुझे मत देखो। वो कहती है कि नहीं, मैं नहीं डरूंगी, मुझे तुम्हें देखना है, लगता है तुम्हें बहुत चोट लगी है। तो सैन उसे हग कर लेता है और कहता है कि रो मत, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और वो बेहोश हो जाता है तो वो बहुत रोने लगती है कि तुम्हें कुछ नहीं होगा। तभी वहाँ पर सेक्रेटरी और गार्ड्स आ जाते हैं और उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं।
और यहीं पर ये पार्ट एंड हो जाता है। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.
सुकिया को बहुत ही गुस्सा आता है तो वो आंटी के पास पहुंच जाती है और उसके गार्ड्स आंटी को पकड़ लेते हैं। जिसके बाद सुकिया सैन से जाकर कहती है कि तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था, इसलिए तुमने जोंग को जान से नहीं मारा, जबकि जोंग ने तुम्हें जान से मारने की कोशिश की। तुम कितने स्टूपिड हो, अब मैं तुम्हें रिपे कैसे करूँगी। और फिर उसे किस करने जाती है लेकिन वो उसके गाल पकड़ लेता है। वो कहती है तुम उठ गए। वो सैन को उठाने लगती है तो वो उसे हग कर लेता है। जिसके बाद सुकिया को फ़ोन आता है तो वो उठकर चली जाती है। उसे पता चलता है कि मिस्टर सेंजुई सैन फैमिली का रियल यंग मास्टर नहीं है, जबकि सैन फैमिली का रियल यंग मास्टर तो सैंकी है। तो सुकिया जाकर सैंकी की गर्दन पकड़ लेती है और कहती कि तुम यहाँ पर चुप कर बैठे हो और तुम्हारी वजह से तुम्हारे बदले के सारे दुख मिस्टर सैन को मिल रहे हैं। सैंकी कहता है कि तुम मुझे जान से नहीं मार सकती क्योंकि मेरी, तुम्हारी और मिस्टर सैन की Destiny कनेक्टेड है। अगर मैं मर गया तो तुम भी नहीं बचोगी। ये सारी प्लानिंग सैन फैमिली की होती है ताकि जो भी प्रॉब्लम फेस करना पड़े वो मिस्टर सेंजुई को करना पड़े। सैंकी कहता है कि क्योंकि उसे पैदा ही इस चीज़ के लिए किया गया था। तो वो उसे गुस्से से बेहोश कर देती है। जिसके बाद वो सैन को कॉल करती है। सैन कहता है कि तुम्हें ठंड तो नहीं लग रही।
वो कहती है कि नहीं।
सैन सोचता है कि जब तुम्हें ठंड नहीं लगती तो तुम मुझे याद भी नहीं करती। और फिर फ़ोन काटने के बाद असिस्टेंट से पूछता है कि काम हो गया।
वो कहती कि हाँ, मैंने कुछ बॉडीगार्ड्स को सुकिया का ध्यान रखने के लिए भेज दिया है। तभी उसे मैसेज आता है तो बताती है कि सुकिया वापस आ रही है, लेकिन उसके साथ एक लड़का भी है, जो सुनकर सैन बहुत ही जेलस होता है। इधर सुकिया और सेंकी को लेकर जा रही होती है, तभी वहाँ पर सैन भी आ रहा होता है। तो वो सोचती है कि नहीं, मैं मिस्टर सैन को इस सेंकी के बारे में पता नहीं लगने दूंगी, वरना उन्हें बहुत बुरा लगेगा, और उसे डिक्की में छिपा देती है। सैन उसे कॉल करके कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारी कार में एक लड़का है। वो कहती है नहीं, कोई भी तो नहीं है। तो सैन कहता है कि सामने से हटो, मैं उसे ठोक देता हूँ, और कार की स्पीड बढ़ा लेता है, लेकिन वो आगे आ जाती है। सैन कहता है कि तुम उसे बचाने के लिए खुद की जान दांव पे लगा रही हो। वो सोचती है कि अगर सैंकी मर गया तो मेरे साथ साथ तुम भी मर जाओगे। सैन कहता है कि तुम मुझे धोखा दे रही हो, और चाकू निकाल कर उसे धमकाने लगता है, लेकिन वो उसका चाकू गिरा कर कहती है कि किसने कहा कि मैं तुम्हें धोखा दे रही हूँ। वो कहता है तो फिर किसी और के लिए क्यों मर रही थी। वो उसे हक करके कहती है कि मैं नहीं मरूंगी और नहीं तुम मरोगे, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली। सैन कहता है क्योंकि मेरे से ज़्यादा और तुम्हें कोई मिला नहीं होगा। सैन उसे फ्लर्ट करता रहता है और इसी टाइम में असिस्टेंट कार की डिक्की खोल लेती है और वो लोग सेंकी को देख लेते हैं। सैन पूछता है कि कौन है ये। वो सोच ही रही होती है कि क्या बताऊँ, तभी उसे मास्टर की कॉल आ जाती है। वो कहती कि हाँ मास्टर, मैं समझ गई, मैं सीनियर को अभी लेकर आती हूँ। और कार की डिक्की बंद करके कहती कि अब तो तुम समझ गए होंगे ना कि ये सीनियर है। सैन कहते तुम झूठ तो नहीं बोल रही हो। वो कहती बिल्कुल नहीं, मैं क्यों झूठ बोलूँगी, तुम घर जाकर मेरा वेट करो, मैं अभी आती हूँ। और सोचती है कि बस मैं एक बार तुम्हारा और सेंकी का Destiny कनेक्शन काट दूँ। सैन कहता है कि ठीक है, जल्दी आना। फिर वो चली जाती है, लेकिन सैन के पूछने पर असिस्टेंट बता देती है कि वो सेंकी हो सकता है। जिसके बाद सैन अपनी मॉम के पास जाता है और वो सोचता है कि पास में उसकी मॉम उससे कह रही होती है कि तुम्हारे लाइफ में सिर्फ एक ही मकसद है कि तुम मेरे लिए कुछ भी कर सकते हो, अपनी जान भी दे सकते हो। सैन सोचने लगता है कि यानी कि तुम सभी के सभी धोखेबाज हो, सबने मेरा यूज़ किया, बस सुकिया ये सबसे अलग है जो मुझे ज़िंदा रखना चाहती है। इधर मास्टर सुकिया को बताते हैं कि तुम्हें तुम्हारी फीलिंग्स तभी वापस मिल सकती है जब तुमसे जो बहुत ज़्यादा प्यार करता हो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा रोए। सुकिया कहती है कि बिल्कुल नहीं, मिस्टर सैन ने वैसे ही लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम्स फेस की है, अब मैं उसे और रोते हुए नहीं देखना चाहती। मास्टर कहता है कि क्या तुम मिस्टर सैन पर गिव अप कर दोगी। मिस्टर सैन सब कुछ सुन लेता है और मास्टर को धमकाते हुए कहता है कि बताओ सुकिया को उसकी फीलिंग्स कब वापस मिलेगी। मास्टर बताता है कि उसकी बाकी की फीलिंग्स तो उसे वापस मिल गई है, लेकिन उसकी लास्ट फीलिंग तभी वापस मिलेगी जब तुम उसके लिए बहुत ज़्यादा रोओगे, जब तुम्हें अब तक का सबसे पेनफुल दर्द होगा। वो कहता है कि ठीक है। मास्टर कहता है लेकिन ये बात सुकिया को मत बताना, वो नहीं चाहती कि तुम्हें दर्द हो। एक सीन में सुकिया सैन को देखकर सोचती है कि अब मैं तुम्हें और दर्द में नहीं देख सकती। जब सैन उसकी तरफ देखता है तो वो स्माइल करने लग जाती है। सेक्रेटरी और गार्ड्स के जाने के बाद वो सैन से कहती है कि अब तो सैन कंपनी के तुम ही सीईओ बन गए हो, तो अब तुम्हें कोई भी बुली नहीं कर पाएगा। दोनों स्माइल करने लगते हैं। सुकिया सोचती है कि जब सैन अकेले रहना सीख जाएगा तो मैं उसे शांति से छोड़कर जा सकती हूँ, लेकिन सैन उससे कहता है कि जब ग्रैंडमा वापस आ जाएगी हम जल्दी शादी कर लेंगे। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडमा उन दोनों को बाहर लेकर आती है क्योंकि उन्होंने उन दोनों के लिए सरप्राइज़ रखा था, जहाँ पर मैट्स उन दोनों से कहती है कि हैप्पी मैरिड लाइफ, और जल्दी से ग्रैंडमा को ग्रैंड चाइल्ड भी दे दो। उन दोनों को बहुत ही ऑकवर्ड लग रहा होता है। ग्रैंडमा कहती है कि मैंने तुम दोनों के लिए सरप्राइज़ प्लान किया था, कैसा लगा। नेक्स्ट सीन में सुकिया और सैन मिलकर एक प्लानिंग करते हैं, जिसके बाद नेक्स्ट सीन में असिस्टेंट सुकिया को किडनैप करके अंकल के पास ले आती है और फिर अंकल सैन को कॉल करके कहते हैं कि तुम्हारी वाइफ मेरे पास है।
जब सैन वहाँ पर आता है तो अंकल कहते हैं कि क्या हुआ, तुम्हें धक्का लगा कि तुम्हारी असिस्टेंट ने तुम्हें धोखा दे दिया, और सुकिया की गर्दन पर चाकू रख देते हैं। सुकिया चिल्लाने लगती है कि बचाओ मुझे। अंकल कहते हैं कि अगर तुम्हें इसे बचाना है तो ये जहर खा लो। सैन वो जहर खाने लगता है, लेकिन सुकिया की रस्सी खुल जाती है और वो अंकल को मारने लगती है। अंकल तो हैरानी हो जाते कि इसकी रस्सी कैसे खुल गई और असिस्टेंट के कहने पर गार्ड्स आकर अंकल को पकड़ लेते हैं, क्योंकि असिस्टेंट सुकिया और सैन तीनों ही नाटक कर रहे थे अंकल को पकड़ने के लिए। जिसके बाद सैंकी वाली प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए वो दोनों सुकिया के सीनियर से मिलने के लिए आते हैं, लेकिन सीनियर बातों बातों में बोल देता है कि ये वही मिस्टर सेंसुई है ना जिससे तुम शादी करना चाहती हो और मिशन कंप्लीट होते ही इसे छोड़कर चली जाओगी। सैन सोचता है मतलब कि तुमने सब कुछ झूठ बोला, शादी करना बस एक नाटक था, और उससे गुस्सा हो जाता है और चला जाता है। जिसके बाद सुकिया उसे ढूंढ रही होती है लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलता। वो सोचती है कि क्या तुम मुझसे नफरत करने लगे हो, आखिर मैंने तुमसे कितने झूठ बोले। तभी वहाँ पर असिस्टेंट आ जाती है। वो पूछती है कि मिस्टर सैन कहाँ पर है। असिस्टेंट कहती है कि पता नहीं, लेकिन बॉस का मुझे मैसेज आया कि मैं आपको घर ड्रॉप कर दूँ। घर जाकर भी सुकिया परेशान होती है। वो सोचती है कि पता नहीं मिस्टर सैन कहाँ होगा, वो घर पर भी नहीं है। तभी सेक्रेटरी का उसे कॉल आता है कि बॉस बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर रहे हैं। वो ड्रिंक कर रहा होता है तो सुकिया वहाँ पर आ जाती है। सैन को लगता है कि सपना है, लेकिन वो सच में उसका ड्रिंक लेकर रख देती है और कहती है कि तुम अब और नहीं पियोगे। तो सोचता है कि ये सपना नहीं है। सुकिया उसे घर चलने के लिए कहती है, लेकिन वो उसे सोफे पर गिरा देता है और कहता है कि अगर मेरे पास कुछ भी नहीं रहेगा तब भी तुम मेरे साथ रहोगी। फिर कहता है कि क्या तुम मुझे एक परसेंट भी लाइक नहीं करती, तुम कितनी झूठी हो। सुकिया सोचती है कि अगर मुझे इसके साथ रहना है तो इसे दर्द में रहना होगा और उसे कहती है कि घर चलकर बात करते हैं। उसकी गर्दन पकड़कर कहता है कि तुम्हें किसने कहा था यहाँ पर आने के लिए, मैं जितना चाहे मर्जी ड्रिंक करूँ। लेकिन फिर उसे हक करके कहता है कि प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाना, मुझे तुम पर भरोसा है। सुकिया कहती है कि क्या तुम मुझे लाइक करते हो? वो कहता है कि तुम्हारे जैसे पागल को कौन लाइक करेगा। वो कहती है ठीक है ठीक है, तुम मुझे लाइक नहीं करते। जिसके बाद जब वो उसे सुला रही होती है तो कहता है कि मुझे टच मत करो, तो वो जाने लग जाती है। तो फिर कहता है कि जा रही हो तो वापस मत आना, लेकिन वो फिर से आ जाती है उसके लिए हैंगओवर सूप लेके। सन उसके हाथ को देखकर पूछता है कि तुम्हारा हाथ कैसे जल गया। वो कहती है मुझे पता नहीं चल रहा था कि गर्म पानी है या ठंडा पानी, इसलिए मैंने हाथ डाल के चेक करने की कोशिश की। वो कहता है किसने कहा था मेरे लिए सूप बनाने को। वो कहती है ठीक है मैं तुम्हें परेशान नहीं करूँगी और जाने लगती है। लेकिन वो जाकर उसे पकड़ लेता है और उसे उठाकर बेड पर पटक देता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी मर्जी है, तुम जब चाहे आ सकती हो जब चाहे जा सकती हो। वो प्यार से उसकी आंखों में देखने लगती है और सोचती है कि ऐसा क्यों लग रहा है कि मिस्टर सैन सैड हो और मुझे भी रोना आ रहा है। लेकिन फिर सैन उसे बाइट करने लगता है। वो कहती है सॉरी। वो पूछता है कि बताओ तुमने मुझसे और कौन कौन से झूठ बोले हैं। तो बताती है कि उस दिन कार के डिक्की में वो सीनियर नहीं था बल्कि सैंकी था। मुझे पता चल गया है कि तुम सैन फैमिली के रियल यंग मास्टर नहीं हो। अगर सैंकी को कुछ हो गया तो तुम भी नहीं बचोगे, इसीलिए मैं उसे तुमसे बचा रही थी। लेकिन तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हारा और उसकी Destiny का कनेक्शन काटने का तरीका ढूंढ लूँगी। सैन हंसते हुए कहता है ठीक है मैंने तुम्हें माफ़ किया, लेकिन पहले मुझे शादी के लिए प्रपोज़ करो। वो कहती है ओके मिस्टर सैन प्लीज़ मुझसे शादी कर लो। नेक्स्ट सीन में वो दोनों हॉस्पिटल जाते हैं जहाँ पर अंकल एडमिट होते हैं। अंकल सुकिया उसे कहते हैं कि तुम ज़्यादा उछलो मत, मिस्टर सेंजुई एक नंबर का बिस्ट है, अगर उसे गुस्सा आ गया तो वो तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा। वो कहती है कि बकवास बंद करो, बिस्ट तो तुम लोग हो, मिस्टर सैन तो बहुत अच्छे इंसान हैं। सुकिया सैन से कहती है कि तुम चाहो तो कितने लोगों की हेल्प कर सकते हो।
सैन भी हाँ कर देता है। फिर सुकिया कुछ काम से वहाँ से चली जाती है। तो अंकल कहते हैं लगता है तुम उस सुकिया से कुछ ज़्यादा ही प्यार करते हो। तभी सैन को असिस्टेंट की कॉल आती है जो बताती है कि वो सुकिया गायब है। जो सुनकर अंकल कहते हैं कि तू स्ट्रांग भले ही है लेकिन तेरी वीकनेस भी है। नेक्स्ट सीन में आंटी सुकिया को कॉल करके बुलाती है। तो वहाँ पर पहुंचकर सुकिया देखती है कि अंकल खड़े हैं और सैन सुकिया के लिए बैठकर रो रहा है। लेकिन सुकिया तो जिंदा है, यानी कि वो नकली बॉडी है। लेकिन सुकिया चाहकर भी अंदर नहीं जा पा रही थी क्योंकि आंटी ने बैरियर लगवा दिया था। और आंटी उससे कहती है कि तुम तो इसे देख सकती हो लेकिन वो तुम्हें नहीं देख सकता, और हंसते हुए कहती है कि तुम्हें बचाने के लिए खुद जान से मर जाएगा। सुकिया कहती है कि नहीं मिस्टर सैन ऐसा नहीं करेंगे। इधर अंकल सैन से कहते हैं कि अगर तुम्हें अपनी प्यारी सुकिया को बचाना है तो तुम्हें अपनी जान देनी होगी। सुकिया चिल्ला चिल्ला कर मना कर रही होती है कि प्लीज़ ऐसा मत करना, मैं जानती हूँ कि तुम बहुत स्मार्ट हो। लेकिन सैन कहता है कि सुकिया मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, मैं मर जाऊँगा तो तुम जिंदा हो जाओगी। वैसे भी मेरी ऐसी ज़िंदगी किस काम की जिसमें तुम ना हो। और फिर सैन अंकल से कहता है कि ठीक है मैं मरने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरे मरने के बाद तुम सुकिया को ठीक कर दोगे, वरना मैं भूत बनकर भी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा। अंकल कहता है कि अभी के अभी झुको मेरे आगे। सुकिया कहती है कि मिस्टर सैन कभी किसी के आगे नहीं झुकता, वो कभी नहीं झुकेगा। लेकिन वो तो झुक जाता है और कहता है कि सिर्फ तुम ही एक ऐसी लड़की हो जो मुझसे प्यार करती है, मैं तुम्हें नहीं खो सकता। तो अंकल उसकी पीठ पर चाकू चलाने लगे थे। सैन को बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था और सुकिया भी बहुत चिल्ला रही होती है और बहुत रो रही होती है और कहती है कि प्लीज़ ऐसा मत करो, और गुस्से से बैरियर पर मारने लगती है, लेकिन उसके खुद के मुंह से ब्लड निकलने लगता है। इधर सैन रोने लगा था और उसकी आंखों से आंसू टपक रहे थे। इधर सुकिया कहती है कि मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं होने दूंगी और अपनी पूरी पावर का यूज़ करती है और बहुत मेहनत के बाद उस बैरियर को तोड़ देती है और कहती है कि मिस्टर सैन मैं जिंदा हूँ। तभी वहाँ पर असिस्टेंट भी गार्ड्स को लेकर आ गई थी। सुकिया उसे लेकर रोने लगती है तो वो कहता है कि रो मत, मैं ठीक हूँ, लेकिन तभी बेहोश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में वो हॉस्पिटल में होता है जहाँ पर सुकिया उससे कहती है कि तुम पागल हो क्या, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहती थी और तुम मेरे लिए इतनी बार जख्मी हुए। और बताती है कि आंटी और अंकल को पुलिस पकड़ कर ले गई, मैंने तुम्हारे लिए उनसे बदला ले लिया। तभी वहाँ पर मास्टर आ जाते हैं और सुकिया को बताते हैं कि तुम्हें तुम्हारी फीलिंग्स वापस मिल गई और ये भी बताते हैं कि तुम दोनों की Destiny कभी सैंकी से कनेक्टेड थी ही नहीं। और साथ ही ये भी बताते हैं कि तुमने अपने प्यार से खुद अपनी Destiny मिस्टर सेंजुई से कनेक्ट की है। सुकिया को भी रियलाइज़ हो जाता है कि उसे मिस्टर सेन से प्यार हो गया है, जिसके बाद वो उसे किस करने के लिए जाती है, लेकिन तभी वो उठ जाता है। वो कहता है क्या करने जा रही थी, वो कहती है कुछ भी नहीं, लेकिन वो उसे पकड़कर उसे किस करने लगता है। सुकिया कहती है कि सॉरी, मुझे अभी अपनी फीलिंग्स वापस मिली है ना, तो मैं कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ। सैन कहता है कि सच में मैं भी तो देखूँ तुम्हारी फीलिंग्स कैसी है, और उसे दोबारा से किस करने लगता है। तभी ग्रैंडमा आ जाती है तो सुकिया उसे धक्का मार देती है। ग्रैंडमा कहती है कि सॉरी, मैंने तुम्हें किस टाइम पे डिस्टर्ब कर दिया। वो कहती है नहीं नहीं ग्रैंडमा ऐसा नहीं है। ग्रैंडमा कहती है हाँ ऐसा ही है, लगता है तुम दोनों को एक दूसरे से कुछ ज़्यादा ही प्यार हो गया है, मुझे शादी की जल्द से जल्द तैयारी करनी होगी। और वो शादी की तैयारी करने के लिए निकल जाती है और उनके जाते ही सैन और सुकिया फिर से किस करने लगते हैं और फिर एक दूसरे को देखकर स्माइल करने लगते हैं और यहीं पर इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी करें। Thanks for watching.